सो हे गाईस तो कैसे आप लोग आई होप आप लोग एच्छे होंगे आज की जो स्टोरी बहूं साथ सुमेथ ने शेयर की है आपको भी अपनी इस्टोरी मेरे साथ सेयर करनी है दिगे email ID पर आका अपनी स्टोरी मेरे साथ सेयर कर सकते है सुमेथ जो एक middle-class family से बिलॉब गरत तो वहां पर उसको कोई होस्टेल नहीं मिल रहे होते हैं तो सोचता है कि में पीजी ले ले लेता हूं पर उसके काफी साज करेने पर उसको कोई पीजी नहीं मिलता है कि कि काफी सारे पीजी और रड़ी बोगट थे और उसको काफी सच्टी में चाहिए था तो वह एक ब्रोक एक बस हम सब कोछा था इसके कोई बिवर ल्कpex लिता है तो हुआ कि उसके लिए एक सप्राइज गिपट रखता है चाहिएक। सुमेथ काली बिली पैट सोब से ख़िए लेता है एंद अभोट टैडी वियर होती है मतलब मैं बोल नी सकता है कि अभी तैडी वियर अब अभी कापी कुरानी लग रही होती है एंद अपने पीजी से रात पे आठ या नौ बजि निकल जाता है एह सबसे बढ़ा इसकी गलती होती है कि कि उसका होस्टल और PG एक ही रोड प्रतए निस अकझार्ड इयुक्त इम्लेक जाता है और अखूर्या पे होन फेंग लिगो इसको कोई एक सिय नहीं लेह गलता है कोई भी आदमी भी नहीं होता है वहां पे इस्ट्री ट्लाइट होती हैं वो भी काप जदा सिलो जल रही होते हैं वो कैसे नगहते करके पैदा ली जाने लगता है कि वोस्टे जादा दूर नहीं था और इसको सप्राइज देना था क्योंकि अपने दोस्त के लिए एक टैडी अच्छे से एक तरीक से उसका काफी अजीब सा मैं आपको बता नहीं सकता क्योंकि वही मेरे को भी समझ में नहीं आरगता कि सुमित ने अच्छे से इसको देखते ही वहां सब्सक्राइब भाग के अपने दोस्त के यहां पर फोस्तल में चला गया एंड उसने सारी स्टोर्य दोस्त बताया है दोस्त समय रहा है कि मेरे मज्जे ले रहा है इसलों कोई बढ़िब नहीं करता एंड बैस रेलिबेट करने के बाद भी सुमित को और यहीं पर उसके पीछे कोई ना कोई है उसको को विल्ली किया आवाज हो रही होती है इसे नहीं तो दोस्ते मताइब मेरे साथ ऐसा हो रहा है मेरे को आबाज आदे, बार बार कोई भी ऊसका मजग रहने गराए तो सबको लग रहा था समिस मजग कररा है पर समिस मजग नहीं कर रहा था वह अगरे दिन अपने PG में जाता है दिन में भी उसको वहां पे आबाज आने लगती है और बहुत जड़ड़ लग रहा होता है लग रहा होता है एंड चारू तरप से उसको नौकिंग किया बजा रही होती है उसकी वह और थे बहुत जार जाता है और वेखस हो जाता है उसकी आक्स चोबर 10-11 बाजे खुलती है और वह सीधी अपनी पापा को फॉन लगाता है फॉन लगाता है उसके बापिस उत्रपदे पर उत्रता है अपने पापा को लगा देता है उसके बापा उत्तर प्रदेश के रिलो इस्टेशन पर आ जाते हैं इसको फिक करके अपने घर ले जाते हैं एंड पंजी जी को दिखाते हैं अभी सुमित ठीक है और उसके पास साथ किछ भी नहीं हुआ है